Hello students, welcome to Quick Aspirants. आज की क्लास में हम सीखने वाले हैं past perfect tense. ठीक है जी, past perfect tense के एग्जांपल्स हम वीडियो के लास्ट में देखेंगे और आपको कुछ सेंटेंस प्रैक्टिस के लिए दे देंगे जिनको आपको कमेंट section में ट्रांसलेट करके बताना पड़ेगा। कितना आपको समझ आया है उससे आपको पता चल जाएगा। और चलिए समझते हैं past perfect tense होता क्या है। Past perfect tense की आइडेंटिफिकेशन मैंने यहाँ पे लिख दी है, लेकिन उसके एग्जाम्पल मैं बताऊँ तो सबसे पहले इसका मतलब क्या होता है कि पास्ट में कोई भी दो काम हो रहा है उसमें से एक दूसरे वाले से पहले ही कंप्लीट हो चुका है। ठीक है, for example the rain had stopped before we return home. जब हम हमारे घर पहुँचने से पहले बारिश रुक चुकी थी। नेक्स्ट देख लेते हैं, मेरे स्टेशन पहुँचने से पहले ट्रेन जा चुकी थी। The train had left before I reached the station. ठीक है, इस तरह के सेंटेंसेस को आपको यूज़ करना है past perfect tense में। वीडियो के लास्ट में भी हम एग्जांपल्स काफ़ी सारे देख लेंगे। सबसे पहले स्ट्रक्चर देख लो आप। अफर्मेटिव का मैंने लिख दिया है, नेगेटिव का लिख दिया है और इंट्रोगेटिव, इंट्रोगेटिव नेगेटिव का और डब्ल्यू एच फैमिली का भी। ठीक है जी, तो स्ट्रक्चर आपको समझ लेना है और इसके एग्जाम्पल हम अभी देखते हैं। चलिए, और कोई फैमिली है जैसे W H family, whose family, which family, सबका तो आप पूछ सकते हैं comments section में, और इसमें से कुछ समझना है तो वो भी पूछ सकते हैं। चलिए समझते हैं आप सबसे पहले एग्जाम्पल्स। चलिए गाइज, आप सबसे सब पहले समझते हैं इन सारे सेंटेंसेस को। वह कई सालों पहले मर चुका था। He had third form died, he had died many years ago. ठीक है जी, वह कई सालों पहले मर चुका था। यहाँ पे हम पास्ट परफेक्ट का यूज़ करेंगे। नेक्स्ट है, उन्होंने हमें तुम्हारे बारे में बताया था। They have told, they have told you, sorry, they have told us about you. Simple. ठीक है जी, इस तरह के सेंटेंसेस को आपको यूज़ करना है past perfect tense में। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, उसने वहाँ क्या किया था, क्योंकि ये काफ़ी सारे, काफ़ी साल पहले की बात हो सकती है, काफ़ी टाइम पहले की बात हो सकती है, इसलिए यहाँ पे ये सेंटेंसेस आप देख सकते हैं। What had he done there. ठीक है जी, तुमने यह ड्रेस कब खरीदा था। लॉन्ग टाइम अगो की जब आप बात करते हैं, ठीक है जी, तब इस तरह के सेंटेंसेस यूज करते हैं। When had you purchased this dress. ठीक है, थर्ड फॉर्म आपको हर जगह यूज़ करना है। चलिए और भी एग्जाम्पल्स देख लेते हैं हम इसके। उन्होंने कितने बच्चों को पढ़ाया था। सबसे पहले कितने बच्चों को काउंट कर सकते हैं, तो how many, how many children, how many children had, how many children had they, और टीच की थर्ड फॉर्म होती है taught. How many children had they taught. चलिए नेक्स्ट देखते हैं, उसने ये मकान पाँच साल पहले बेच दिया था। ही हैड सोल्ड, सेल की third form sold, he had sold this house five years ago.
ठीक है जी। चलिए कमेंट सेक्शन में आपको कुछ एग्जांपल्स मैं दे देता हूँ ताकि आपको ट्रांसलेट कर पाओ और क्योंकि इसमें मैंने सिर्फ पास्ट परफेक्ट के नहीं है, इसमें मिक्सअप है जो भी मैंने पिछली वीडियोस बनाई है, तो वो मैं आपको बता देता हूँ कि ये सिर्फ पास्ट परफेक्ट के नहीं है, पास्ट परफेक्ट का कौन सा है ये आप कमेंट में करके बताओ। हो सके तो तीनों को ट्रांसलेट करके दिखाओ। I will tell that you are right और नॉट। चलिए वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मॉडल्स की वीडियो भी आने वाली है और भी tenses की वीडियो आने वाली है। Thanks for watching.